अगर क्लच पकड़के चलाएंगे तो भया क्लच प्रे उड़ जाएगी ओहो यह तो स्टीफ है मैं व्लॉग में वही बोल रहा हूं फट रही है बड़ भाविन को देखके मैं चड़ रहा हूं और यह वो फोर्ट है लोगर फोर्ड उपर चोट असा एक फ्लाइक दिख रहा होगा यहां से एंट्री है फोर्ट की लिए एक नंबर ऐसे बीजबी मत खड़े रहे भाई बैस जिस समय पर यह व्लॉग देख रहे हूं उस समय के सबसे बेस्ट विशीद आपको बहुत दिनों के बाद में निकला हूं आज राइड पर इतने दिनों तक मैं घर पाई था क्योंकि बाइक का सेंटर स्टेंड रबर जो होता है थोड़ा सा इशू सा वो मुझे मिलनी रहा तो वो रिस्क लेकि मुझे चलाना नहीं था वो मैंने जुगाडगा के कुछ भी लगा दिया है अब आज मैं निकला हूं बहुत दिनों के बाद बहुत बहुत दिनों के बाद में निकला हूं आज I am going with my friend Bhavin तो Bhavin से मैं आगे चल के आपको मिलाता हूं लेट हो गया हूं वो अरुड़ी पोच गया बाद स्रीशन पर जो चलो फड़ावड निकलते हैं और आगे बढ़ते हैं वेल्कम बैक तो माई चैनल फिलाल तो हम सायन में कड़े हैं पीछे है भाविल बाविल कुराना की लड़ी है उसका इंड़क्शन मैं तुम्हों ब्लॉग बेदूंग दुबारा से एक बाद देख चुका हूं और यह हमारे दूसरे दोस्ते है इसको तुम्हें एक साल के मनलग पता लिए जब वाइक में नहीं लिए थे तब इसको लास मिला था और एक दीड़ साल के बाद में मिल रहा हूं तो फिलाल हम लुग रुकिया है सायन पर वहां से निकलेंगे क्लमबुरी की दरफ फुर्णा एर प्रिट्सर चेक कर लेंगे और फिर आगे बढ़ते हैं अपने डेस्टरिशन की दरफ चलो आगे मिलते हैं का किताब हैं तो इन्डिया ऐवर्ड बिला हुआ है वही बन्दा है तो यह एक इंट्रोड़क्शन देना था और साथ मेरे है पकैसस राइडर काफीपराना फ्रेंड है यार बहुत मेहनों के बाद मैं। बहुत साल हो गए मतलब एक्चुली बोल सकते हैं कि जब इने पाइक नहीं भी तभी मिला था मुझे अभी मिला हुआ है तो अच्छा लगता है कि काफी दिनों के बाद हम एक साथ में राइड के ले निकलते हैं तो पिला तो हम यहां से निकल गए और आगे हम बढ़ेंगे क कि तरफ क्योंकि मैंने टैंक तो फूल कर गया रखा था लास ताइम बढ़ एर भी डाल गया रखा था बड़ तो च्छानों कि इबर कलंबोली में रुक कर एर चेक करा ले और फिर वहां से आगे निकल दे क्योंकि फिर पूरे दिन बर में कहीं भी एर भरने की या चेक करन प्रणे की जरूरत नहीं पड़ेगी चलों निकलते हैं आगे अगे के लिए मेरा भी एर कम था बहुत ज्यादा कम था एक चुरी आगे 25 था तो लास्टाइम जब भराया था तभी चाय से उतर गया होगा तो एर भरा के फटा फटा आगे निकलते हैं उजाला हो गया है और गर्मी भी चादू हो गई है जबरदस्त वादी तो चलो यहां से न आगे लादा आगे लुट चारो झालड़ी लादी से टो करता है जिए चालड़ी वे प्रूल करते हैं उपने हैं दूट हम यहाँ पर थोड़े कि रुके दे निए मस्त भी हुआ है यार कि थोड़े की रुखे थे यहां पे हम लोग मैंको बस लेना जा स्टिंग थोड़े सी नीन दा रही थी तो सचा रिफ्रेश्मेंट ले रूँ और यहां से आगे बढ़ते हैं आगे भी थोड़ा से रिपने वाले हैं चाहिए से भाविन बुल रहा मुझे भूग लगी है तो मैं थोड़ा कुछ रूपके खाऊंगा हमने का ठीक है चलो तो आगे रुकेंगे फिर वहां से हम निकलेंगे अपर डेस्टिंशन की तरफ डेस्टिंशन मैंने आपको चाहिए अब तक पताया नहीं हम जारे लोगड की तरफ थोड़ा सा ओफ रोड का ट्रेल्स है वहां और फिर वहां पे उपर अगर फोड में जाने मेरा तो फोड में भी जाएंगे और फिर देखते हैं आगे जूप निकलने के पहरे फटावट अपना इंसर्टेन्मेंट करके लेते हैं और फिर बाद में आते समय पे बुवा ची मिस्टर पे रुके बुवा की मिस्टर लगाया था कैमरा और हमेशे की तरह चार्जिंग पर लगाया सुबर निकल लिया पर देखा ही नहीं कि बटन चालू था कि नहीं था और बटन था हो गया ना पोपट निकल गई हवा तो फिर में बिच में व्लॉक नहीं कर पाया कुछ भी और मसीब से मैंने पावर बैंक दिया था चार्ज करने को रखा था तो वो मैंने कैमरा चार्जिंग पर रगा दिया और मस्क अभी 100% हो गया है और आगे जाके आपको में आगे की नजारे दिखाऊंगा और थोड़ी बहुत और पादशीत भी करेंगी तो निकले हम लोग अपने डेस्टिनेशन की दरफ और आगे से एक राइड आएगा थोड़े के बाद में वहां से फिर हम अंदर की दरफ मोड़ेंगे और वहां से थोड़ा सा ओफ रोड होने वाला है जैसे मैंने आपको बताया है कि बिचमे मैंने कोई व्रॉग नहीं कि अपर से टायर डलवाना था वह भी डलवा दिया फिर सेंटर स्टैंड का इशू हो रहा था तो वह कुछ जुगाड किया हुआ है बद देखते हैं कितना चल पाता है और अभी चेन भी नया डालना है चेन में से काफी आवाज आ रही है और प्रॉकेट भी अच्छा वाला डलवाना है जेटी स्प्रॉकेट यह जोट होते हैं यह दोनों ब्रैंड है जो काफी अच्छे हैं इंपोर्टे ब्रैंड है तो अजर यह दोनों ब्रैंड के तो बस यहीं से कहीं से तो राइट का एक कट है इसके बाद में चालू हो जाएगी अपनी सफारी ओफ रोड सफारी यह कैप्शन में डालूंगा ओफ रोड सफारी दूब भी मस निकली है बड़ यहां पे इतनी दूब लग नहीं रही है ठीक है जस्ट विकॉस हम थोड़ा उपर है आते समय पे जैसे हम नीचे उतरेंगे खुपोदी से आगे बढ़ते हुए कलमूली की तरह बापरे फिर तो बतानी शाय से पैरों की दोनों तंदूरी हो ज जाती ना पैर बुरा फ्राइ होके निकल जाएगा बड़ यह फिर भी ठीक है इसको मैंने बहुत बेकर बेकर स्टुटेशन में भी चलाया हुआ है चारीज जिगर में भी चलाया हुआ है बड़ तच्वूड अच्छा गिया इस ने करी रिक यूश्ज कई वेटल केंड अ मिम वहांàng सुन जातक है जहां पर हम को रुकना था है ब wreckage हम फक्रीक का अष्वा की अचंती डिख चुक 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 तैसन गोले रुक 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 रुक準 क्पहलो है अर्श कुमाल का पेमाल सुझ है यह सुनो उस यह वाला सुंग आरेल गाड़ी चुकुकुकुकुक पीच वाले स्टेशन बोले रुकुकुकुकुकुकुकुकुकुकुकुकुकुकुकु contractors can go watch again जहां बहां कि यहां से बहां बहां स कि महां सिज्ण चलो बाई-भाई-दी-जाषड़ mमार्षड़ फातख खुल जिल्दी कुल गया फाटक चलो चलते हैं बहुत दिनों के बाद में आफ रोड के लिए भी जा रहा हूं तो इतना कॉन्फिरेंट हो नहीं हूं बड़ देखते हैं वाँ क्यों आफ रोड में धूप पसीना होता है ना तो हलत खरा हो जाएगी उपर से हमने जैकेट पहना है मैं तो सोच रहा हूं कि जैकेट निकाल लूँ और चुप चाप पिछे लगा दूँ बंजी कोड लगा दूँ चुप चाप अपना ये टी-शेट में या तो अपना जर्सी में बाइक चलाओ में को लगता है आते समय पे मुझे वही करना पड़ेगा इतनी धूप के अंदर जैकेट बीछे डाल दूँगा और आराम से अपनी जर्सी में चलाओँ अगए कितना दूर है उपर सेपांच मिनिट बस तुम तो बहु सार आ है अ कि चलो फिर मेनतर तब तोम्हारा बस मिनिट है प्रें को मतरो शाही हमारा बास मिनिट है तुम्हारा बाश गंटा उसना यहां पर लगता है शाइद बारिष में मज़ा आएगा यह रोड तभी अच्छा दिख रहा है सिमेंट का बना हुआ है बट ग्रेवेल अगरे पड़ा हुआ है तो बाइक स्क्वीड होती है उसका थोड़ा ध्यान लगना बढ़ता है यह सारा दूल मट्टी मेरे आखो में भी जाने वाला है ऐसे जब रोड जब छोटे छोटे होने लगाते है न तो थोड़ा होड़ा ऐसे लगता है कि आगे जा कि फिर रोड इदम खतरना होने वाला है बट वैसे अच्छा लगेगा अगर कैमरे में सब आ रहे है दीनो बाइक्स तीनो टियार के अगर कैमरे में आती है तो अच्छा लगता है यह रोड शायद ऐसे ही है थोड़ा उपर चड़की नीचे उतरने का यहां पर लगता बारिश में बहुत मज़ा आएगा यहां पर स्ट्रीम बना हुआ है यहां से पानी आके निकलता है उपर जाके थोड़ा पत फोटो सेश्ण भी कर लेंगी हम बट बारिश पे फिर आना बनेगा यहां पर अच्छा उपर है क्या ज्यान देना पड़ेगा आगे भी यह चड़ाई तो काफी अच्छी चड़ाई है यार लच छोड़के चलाना पड़ेगा अकर क्लच पकड़के चलाएंगे तो भाया क्लच पर उड़ जाएगी ओह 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 यह तो स्टीफ है अच्छ पकड़के चलाना पड़ता है है मिसलाइ मेरा इचारश में पर आफ है है चड़ाई एंच्छह कासी चड़ाई है पड़िए गुमा के लिन हाबड़ेगा ऑख अके हरण स्टीप टर्न मारेंगे न में बैल जाने का चांसे होता है। तो पूरा खुमा के मारेंगे अगर गाडिया नहीं होंगी तो घुमा और जोक अबढ है अओ थोड़ा तक में और शेष्ट भी तो झेक्ज हória simplemente कर अने पाइब बट चरेंगे हमारी आगे यह रहो यह इसी स्कूटर बाइक आ जाती न तो थोड़ा सा टिंशन हो जाता है क्योंकि फिर उसको जगा देनी पड़ती है वह वह यह तो चड़ा ही ये ये तो ठीक है कि रोड थोड़ा सा डामबर बना वाला है अगर ये डामबर वाला रोड नहीं होता तो फिर क्या होता ये तो खुदा जाने Oh उटरते समय भी मदा आने वाला है चटते समय तो आई रहा है तो अगर रेगुलर बाइक चलाओ ना इस बाइक का पता नहीं मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इसको सीखना अभी भी बहुत कुछ बाकी है और मैं इसको regular नहीं चलाता हूं तो ऐसा रगता है कि practice से निकल जाता हूं इसको regular चलाओ आना तो confidence रहता है अगर मैं अब जैसे मैंने देड मेना नहीं चला है ना तो मेरा confidence तो अदासा low है मतलब मैं यह सब कभी बोलता नहीं हूं व्लॉग में बड़ आज बोल रहा हूं क्योंकि मुझे actually लग रहा है मेरा confidence तोड़ा सा low थोड़ी गड़ी थी हाँ thought though yeah मैं कि मैं व्लॉग में वोल रहा हूं मैं फट रही हैं बद भाविन को देखे में चड़ रहा हूं इसको देखे ज़व हो कि अगर में से कोई रुकता है तो पेमेरी बैंड बचती है है तो फिलाद तो हम लोग रुके दे यहां पर थोड़े देर के लिए हमने ब्रेक लिया था अब यहां से हम निकलेंगे आगे की तरफ देखते हैं आगे कुछ ओफ रोड मिलता है तो भाविन भाविन आप आगे चलो हम तुम्हारे साथ हैं चलो निकलते हैं यह भाई भी निकलेंगे मैं पिछे ही रुकूंगा slow and steady wins the race दूप बढ़ गई है धीर धीरे और चटका माना चालू कर दिया बढ़ यह अच्छा है कि थोड़ा लोनाला से आगे हैं तो जो हवा चल रही है थोड़ी थोड़ी से मस्त थंडी थंडी लग रही अंदर जैकेड के अंदर से निकल रही है यहां वहां से तो इतना गरम वाला चटका नहीं मार रहा है जो obviously खोपोली के बाद में कडमबुली म पहुचते ही जबरदस तंदूरी बिर्यानी बाबे की जो बोलो वो बनने वाला है पेरो का ओ जो पीछे का जो स्टीब चड़न था ना यार जबरदस था थोड़ा फड़गी थी मेरी मैंने बोला भी दा कि मेरा confidence लो है बहुत दिनों के बाद मैं आया हूं तो यह clutch accelerator वगर से दोनों को एक साथ में coordination करना बहुत दिनों के बाद में हो इतनी heavy vehicle tank full है उसका weight है अपना weight है तो यह सब है ना तोड़ा से difficult लग रहा था बचलो हो गया अब उमीद करते हैं कि आगे कुछ अच्छा view मिले देखने के लिए शिव साइव अच्छा यह फोर्ट है यहां से ए हफएश में हम उर थो हो ही है कि एक नमबर हे और भी steep climb आने ओला है अरे बाई साहब अरे बाई साहब अरे बाहिए अरे आगैसे बैसमी मनıs कडे रहे बाए बैसों से मेरा पूराना वास्ता है तो क्यू बीच में खड़ा हो गया ऐसे यह से केटल रस्ते में गूमते है ना मुझे तो बहुत डर लगता है उनका भरोजा नहीं होता है कभी भी मूड के रस्ते पर आ जाती है एक जगे पर खड़े नहीं हो बाती है और रुकिंग ही नहीं अपने दिये कि चलो बाइक को जाने दो फिर हम आते हैं पाउना वेक दि कर दिखाता हूं मैं अपको रुक कर आपने एक्षेंग एकश्ण कैमेर में जूम नहीं होता है तो दिखाऊंगा फिर भी जुगाड़ करके और यह वो फोट है डोगड़ फोड़ ऊपर चोट असा एक फ्लैक दिख रहा होगा दिखेगा नहीं दिखेगा नहीं चलो चलते होटल तो बढ़िया है कि ओ शिप है शिप के जैसा लग रहा है तो कि यह पाउना लेक का व्यू आगे चल के देखना पड़ेगा तो फाइनली हम पहुच गया उपर बहुत स्टीप पे चड़ाई थी कर लिया थोड़ा उपर आने के अब में अच्छा लगा थोड़ा इतना चड़ाई नहीं थी हम यहां पहुचे हुए एक जगे पे एक रिसॉर्ट है यहां पर गोदाई रिसॉर्ट करके बहुत ही प्रफस का अर्रेजमेंट भी है और हम लोग वहां पर गए थे पीछे की तरफ बैटके तर टाइम पर्स किया तोटी से बाते की आज वह मैं आपको दिखाता हूं वहां से व्यू कैसा है चलो मस्क लग रहा है ना यह है पीछे का व्यू हम लोग वहां पर बैठे थे बैठके अमनों डिस्कुशन किया बाते की और यह व्यू है कि आए बैठे बाते की और खिछे की और यह है तो देखा ही होगा आपने बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा है यहां से पाउना लेक दिख रही है आगे तीन प्राइविट बंगलो भी से आपको मैंने दिखाया बहुत ही अच्छा लग रहे हैं तो बस हमारा यहीं पर आने का मकसद था थोड़ा पीसफुल लोकेशन पर लुटा शान तो भीड बड़क का निए जैसे वह अहूरा पर बहुत बीड होती है बहुत गर्मी होती फिर ट्राफिक भी बहुत हो जाती है जब इस ने एक से जाते हैं तो सोचा कि इस तरह आज जाए तो प्रेंट करें मता आएगा थूड़े बाती भी होगी बहुत दिन तो हम निकल चुके हैं यहां से बुवाची मिस्तल के लिए बहुत बूग लगी है गर्मी भी बहुत हो गई है तो वही सोच रहे हैं खाने के बाद में जो ऐसी नेंद आने वाली है दबा के हां हां जैको मैं भटक गया बात करते का जै भटक गया कि बुवा की मिस्तल खाने के बाद में ऐसे डिस्ट्रैक्ट होगा इतनी जाने वाली न डिफिकल्ट होगा बाइक चलाने को और जैसे हम लोग नी बॉम्बे कि दर पहुचेंगे और ज्यादा हारत खारा होजाएगी तो बस अभी नीचे उत्रेंगे यहां से जाने के लिए बारिश में तो यह बहुत अच्छा रखता है यहां पर पुरा ग्रीनरी हो जाती है अलमस्त पहुच गए हम लोग गुवा की मिस्तल के पास बाकी के मेरे दोनों दोस आके पहुच गए हैं शायद से और उनी इन पुर्शi आगे निकल गए हैं नहीं पहुचे अभी तक वह पीछे से मैं ही पहुच गया है तो इसका पूस से ने हमने NICK तो फाइनली हमारा हो गया खावी के मस तबाया हमने मिस्सल वड़ा बजिया आइस क्रीम कोल्ड रिंग जो बोला वो सब खाली हमने हो गया हमारी राइड काफी चुपी ती शौट एम स्वीट टीक है ऑफ रोड तो कहीं मिला नहीं क्योंकि रोड बन गए थे हमें लगा चाह हम जैकेट भी निकालगी बिचे बंजी से बांदू और अपने जलसी पर गाड़ी चलाओ देखते आगे चलके कैसे होता है तो यह मेरा व्लॉग यही तक था आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज उसको लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना बहुत दिनों की ब कर दो